हेलो स्टूरेंस वेलकम बैक तो माय यूटीब चैनल सो इस वीडियो दे विच बचे सी थर्ड युनिट दे लॉज अफ मोशन दा सेकंड साथा लेक्चर है सो उसी multiple choice questions जड़े हां डिसकस कर रहे हैं लास्ट वीडियो दे विच बचे सी knowledge based question जड़े हां डिसकस किते सी इस वीडियो दे विच असी understanding based question डिसकस करांगे so first question हा a ball is traveling with uniform translational motion अगर कोई body uniformly मतलब इकोजी motion दे विच स्पीड दे नाल अगेन उजा रहे हां ता हुदा मतलब किया uniform motion translational motion मतलब सेम velocity दे नाल कोई चीज अगेन उजा रहे हां अगर सेम velocity या ता उन्हों असी constant velocity कैसा कदे या ठीक हा ओ कैंदे it is at rest rest दे विच नहीं हा क्योंकि हो move का रहा the path can be straight line और a circular and the ball travel with uniform speed so कैंदे या ता straight line दे विच होएगा या circular circular दे विच बचे जे angle वड़ा होएगा ता थो दे जडिया velocity uniform नहीं रह सगदी थो और नो भी पता जिदो यासी mode काटनिया सान विलोस्टी का टानी पेंदिया all particles of a ball have the same velocity velocity same होगी and the velocity is constant so c option बिल्कुल correct की सारे पासे थोड़ी same velocity होएगी ता constant होएगी center of the ball moving with constant velocity सो बचे इदा हो नी साग दा ball दा center पाट अलग तरीके ना कुम दा होएगी ता बारवाड अपास लग so ball ता ball ही या ball ने constant velocity देना ही move करना so c option is the right answer बचे second question हा a meter scale is moving with uniform velocity this employs so एक केड़ी चीज नूँ show कर रहा है अगर कोई केंदे body या uniform velocity देविच जारी हा अगर uniform velocity देविच जारी हो ते force होएगा या फिर acceleration so असी गल कर दिया uniform velocity अगर uniform velocity है acceleration और force दोनों चीज़ा 0 हों दिया इदा मतला होना ने इथे torque दी गल भी कित दिया हर so tau के देख लूँदिया force into displacement असी हुने कहके हटे हां अगर uniform velocity है इदा मतला acceleration भी 0, force भी 0 अगर force ही 0 होजेगी ता torque भी की होजेगा 0 इदा मतला torque भी 0 और 30 force भी 0 so option number b j अगर force acting on a body on a scale is 0 and the torque acting about the center of mass of the scale is also 0 next uh cricket ball of mass 150 gram, उन बच्छे साटे को 150 gram जड़ा है, वो mass given है, mass असा नो SI units दे विचे चाहिदा है, so SI gram नो, kilogram दे विचे convert किता था, ता 1000 ना divide का देता, ता 0.50 जड़ा है, 150 kilogram answer हाजेगा, ठीक है has initial velocity, initial velocity given है, final velocity given है being after hit, the change in momentum, ता momentum किन होएगा, बच्छे, change in momentum की होएगा, ठीक होएगा, ठीक है, final momentum minus initial momentum, होण final momentum, momentum किदे इकोल होँदा mass into velocity, so F final है था, mv minus m u clear होगया जी, सो दोना दी विचे की या, ठीक है, ठीक है, constant है, so m बार निकाल दो, होण velocity किननी है, आरी velocity, which is minus 3i, बच्छे, बार वाला minus अंदर लेके गए, ता minus 4j, आवला minus by rule एथे आगया, ता एदे sign change होजाने के, 3i minus 4j, ठीक है जी, so 3, 3, minus 6, minus 8j, आ ठम आगी, ता m d वैल्यू के निया, 0.1 1, 5, 0, so इननू बच्छे, दूसरी टर्म देना आन, multiply कार देता, ता जड़ा थोड़ा अंसर हा, 0.9, so इननी थोड़ी ची calculation बच्छे, मेरे नाड़, थोड़ी ची हटके किती हा, मैं पहला m common बार निकालता, अंदर लिख देता, u minus v, ठीक है, 0.150, initial velocity किननी सीगी, थोड़ी, 3, अपनी टोटल अंदर अंसर गिनना आया सीगा, 6I plus 8J, ठीक है, एही आया सी, सो बच्छे, उन्हों बार वली टर्म देनाल, multiply करके देख लाएना, थोड़ा अंसर आजेगा, जिस method देनाल, मैं दसी आया, एक वरी try ज़रूर करके देख लाएना, अंन्ही आंसर आयेगा, था बच्छे, एक वरी कमेंट सेक्षिन देवीच देदेना, इन्द प्रिविएस कोश्चन, कोश्चन नमब थर्ड दे, विज़र अपना क्रिकट बॉल वालाई कोश्चन सी, ओदे विच, दा मैंगनिडूड ओफ मोमेंटम, प्रांसफर्ड द्यूरिंग दा हिट, उन्हाने क्या इदा मैंगनिडूड पता करो, मैंगनिडूड दा की मतलबा, की यसी, पी, आफ अचे सादा डेल्टा पी आया, मैंगनिडूड मतलब दोनना पास यह मौड लगा दो, मौड दा की मतलबा, अंडरूट, फर्स अंडर्म दा स्केर, प्रस सेकंड अंडर्म दा स्केर, यह इन्नू सॉल्व करो था अंसर आजेगा, 1.5 किल्लोग्राम मीटर पर सेकंड, नेक्स्ट आ, कंसर्वेशन ओफ मोमेंटम, इन अ कुलिजिन, कुलिजिन दे अंदर, अक्सर्वेशन ओफ मोमेंटम दे अगर गल करिये, बेत्वेशन छ इन्नू there, पार्तिकल्स चान पांड इन्नू डिल ट साकेर, पार्तिकल्स फ्रोम कित्दूर एंगर असी, अंडर्स इनोफ मोमेंटम दे गल किती जाए, सो बचína, conservation of momentum ता की मतलब आ है rate of change of momentum divided by time so this is equals to applied force, applied force बच्या equation कि थो आ है Newton's second law तो, हुन असी अगर external force नू 0 कर दियां ता dp over dt, चाहे नू delta लिख लो चाहे dp लिख लो, dp over dt थो ड की होजेगी constant होजेगी, अगर आ term constant होगी एदा मतलब pv जडाया वो की होजेगा, constant होजेगा, ठीका, dp over dt की होगया 0 sorry, आ term होगी थो आदी 0, ता पी थोड़ा की होजेगा, constant force बच्ये 0 है ता मतलब dp over dt 0 होजेगी, ता पी एदे अंदरबारी पाई होगी term की होजेगी, constant, so असी लिख देता कि आहर पी थोड़ा की आगया constant, अगर constant आपी एदा मतलब की हंदा mass into velocity is also constant एदा मतलब all particles acting force one another equal and opposite direction दिविच होणगे so equal and opposite ते दा मतलब Newton's third law होईगा so Newton first law तो बच्ची असी starting गिती या खतम Newton third law तो गिता so first second law ते third law is the right answer next पच्चे question number six देखो, a hockey player is moving northward north मतलब की northward direction जड़ाया, hockey player हो move कर रहे है it means की अपण move कर वादने है, सब तो पहला इस तरीके ना बनालो north, south, east, west, so आप अच्चे directions गलत है so इस तरीके ना थोट यहां सई directions होणगे है, north, south, east, west वो केंदे पहला नौर्थ वाल गया, अपण नौर्थ वाल direction बना देती इस तरीके नाल ठीके जी, फिर उनने क्या, turns westward, मतला की फे इद नौर्थ जला गया ठीके जी, इस तरी, उनने क्या, with the same speed to avoid an appointment किसे तरा थी कोई disturbance नहीं होनी चाहे दी, उनने same speed दे नाल अपनी turn change गा ली तो force किद्धर नौ होएगा, बचे हुनते आनना देखो, सड़े को सिरफ आ दो components हीआ अपा हुने नौ दुबारा अबना लगने या, एक एदना या, दो सड़े को forces आ रिया अगर आप एदा resultant निकालना होवे, ता ओ इस direction चोएगा, center चे, बिल्कुल center चे तक केड़ी direction है, southwest, हुनते आनना देखो, north, south, east, west, ता एक एदर सी और एक एदर सी, एधे direction आवली पासी सीगी आहाँ बान की, ठीक है जी, तो एक केड़ी है, southwest direction, सो अंसर आजेगा, frictional force along southwest direction, clear हो गया सो बच्चे मैं थोड़ा जया method change किता, अगर तुसी इस method ना करना चारनेया कर लो, otherwise, जिस method ना मैं समझाया, तुसी उस method दिनाल भी कर साकती है next question आजो, can there a body of mass 2 kg, सड़ी को mass given 2 kg, traveling along, according to the law, x is equals to pt plus qt square plus rtq, where p the value given a, q और r the value given a force acting on a body, t is equals to 2 seconds, सड़ी को एभी given a, so असी पता की करना, असी बच्चे पता करनाया कि, उनने force किन ना apply किता, ठीक है जी, असी पता की करना, force so force किता पता करांगे, force ता formula किया, उनने क्या था force acting on the body, force is equals to mass into acceleration हुन मास था बच्चे साठेको 2 kg जड़ाया, given a, हुन प्राब्लमा एक्सरेशन दी, साठेको एक्सरेशन given निया, बट displacement, x जड़ाया, ओ given a so velocity पचे के देको हुन दीया, displacement over time, dx over dt, इदा मतलब, velocity तो x दी help देनाल, असी velocity पता करलांगे, then acceleration के देको हुन दीया, velocity over time so velocity दी help देनाल, असी acceleration find out करलांगे, so थोड़ी ची calculation लंबी हा, but बहुत जादा easy हा, सब तो पहला लिखो, x t is equals to p t plus q t square plus r t cube, so थोड़ा, देको, x t टर्म है, बच्चे, असी velocity find out करने हा, velocity के देको लुँन दीया, distance over time now take derivative, हुन बच्चे, d over dt दी जगाते, s h लिख दो, अवली सारी टर्म आजेगी, p t plus q t square plus r t cube now take derivative, p is a constant term, so take outside bar लेलो, d over dt, जोदो बच्चे, इधी टर्म लवांगे, dt ने dt देनाल cancel हो गया, so इत्थे रहेगेगा, one plus next q दी जगाते, की हो आजेगा, हुन बच्चे derivative land लगया, derivative दा rule की हुनदा, t दे उपर जड़ी भी power आओ अगये आजेगी, मतलब 2 अगये आगया, then t दी पावर इक काट जेगी, पहला 2 से हुन की ने रहेगी, one next derivative लवांगे 3 अगये आजेगा, r, t एक पावर काट जेगी, तस square, आथवाड़ी आगी velocity, हुन बच्चे velocity सटी find out कारली, similarly acceleration find out करांगे, acceleration दे लिए की करना, a is equals to dv over dt, हुन d over dt, s अच लिखिया रहे हैं देता, velocity दी value असी हुन है कट दिया, p plus 2 qt plus 3 r t square, हुन एधा derivative लो, p दे नाल कोई भी constant, कोई भी variable, t नहीं प्या, इधा मनला, p is a constant term, जो एधा derivative लवांगे, this is become 0, next दिखो, 2 q is a constant term, मैं ऐसा च लिख दो, t दी पावर के निया, 1, जो दो derivative लवांगे, 1 अग्गे आजेगा, 2 1 जा 2, t दी पावर 0, t दी पावर 0 means 1, ठीक है जी, plus 2 अग्गे आजेगा, जो दो derivative लवांगे, 3 2 जा 6 r, t दी पावर एक कट गी, तब 1, it means 2 q plus 6 r, t सा दिकर न आगी, x अरेशन, आगी x अरेशन, ठीक है जी, हुण असी उना ने की क्या आया, की x दी टर्म असी की पुट करनी हा, सब्तो पहला सानू जो x दी equation गिवन हा, आ x गिवन हा, बचे तिया आन ना देखलो, कली-कली values पुट करनी हा, p दी वैल्यूस आनू किनी गिवन हा, 3, q q दी वैल्यू 4, r दी वैल्यू 5, जिते जिते टी हो थे, की पुट करना, 2 seconds, एतो जाड़ी displacement आजेगी, ठीक है, तो बचे शाड़ी acceleration दा अंसर किनना आ गया, 2 q प्लस 6 r t, now put the values, हुण बचे वैल्यूस पुट करनी हा, start करनी हा, q दी वैल्यूस आनू किनी गिवन हा, 4, q द 6 r दी वैल्यूस आनू किनी गिवन, r is equals to 5, r किनी हा, 5 और time 2 seconds, so सारी वैल्यूस फाइन आजेगी, बचे दिस इस नोट x, दिस ए वैक्टर, ठीक है थे a वैक्टर लिखेला है ना, so आ थाड़ी acceleration आगी, 4, 2 जा, 8, 6, 5 जा, 60, not, it's not 60, बचे 30 आएगा, 30 multiply by 2, ठीक है, 30 multiply by 2, फिर आया, 60, clear हो गया, दोनानों आड़ किता था, 68, ये साड़ी आगी, acceleration, की आगी साड़ी, acceleration, अगर ये साड़ी, acceleration आगी हुन, असी force पता कर सा दिया, force के देकोला, mass into acceleration, mass किनना गिवन हा, 2 kg और acceleration, 68 असी हुने, find out कर के आटे है, दोनानों multiply किता था, 136 is the final answer, similarly, बच तो कर के देख दिया, a body with mass 5 kg, हुन बच्चे था, उनों mass गिवन हा, 5 kg, acting upon a force, if the initial velocity at t equals to 0, you the value गिवन हा, the time at which it will just have velocity along the y-axis, so असी y-axis along जडिया, वो हो, time जड़ा, वो पता करना, उनने किया, the time at which it will just have a velocity, so time पता करना, time कितो पता लगेगा वाचे, सड़ी को force हा, mass हा, बट हुन time पता करना, the displacement ये वो होना चाहिदा, थो अडिको, so आएगा velocity is equals to u plus 80, हुन problem किया सड़ीगे, कि सानों initial velocity, final velocity, acceleration, इनना सारेंगा terms वारे ही नहीं पता, सब तो पहला सीगी करांगे, तो acceleration निकार लांगे, केदी मद अधने ना, so force के दे इक को लोंदा है, mass into acceleration, so acceleration के दे इक को ला force divided by mass, so force के इनना है बचे, थोड़ा force के इनना लग रहा, 3i plus 4j divided by mass के इनना है, 5kg, so इननों solve किता बचे, थोड़े को, एक टर्म आगी, acceleration, हुन असी formula लगा सा करिया, x-axis दे लॉंग, v is equals to u plus 80, so next page दे उपर ही y-axis दे along, जो दो असी लगा मांगे, then velocity along x will be 0, अगर असी y-axis दे along कोई body नो move करवा रहे हैं, जो इद्दर नो move करवा रहे हैं, तब y-axis दे along की होजेगा 0, तब velocity कि नहीं होगी 0, एथो बचे t दी value, निकल की t आगया थो, 10 seconds, I hope बचे वैसे ता accurate ने बहुत कला कला step जड़ होया, तो इस करके कोशिस step जड़िया, मैं भी लिख के explain नहीं का रही है, क्योंकि और रडी उना नहीं लिख्या होया, पर फिर भी जदो तुसी समझ रहे हैं, बाइचांस था नो किसे भी point दे विच किसे तरह दी कोई problem हों दिया, ता please बचे comment section दे विच पुछ लेना, ता जड़िया विडियोज था नो इकदे विच ही problems जड़िया solve हो जड़िया, एर्थ कोशन हा बचे, खुद ट्राइ करके देख लेना, simple ज़िया, कोशन है, so एक वरी खुद ट्राइ करके देख लेना, बचे, नेक्स कोशन हा, question number 10, when a horse pull a card, जदो एक कोडा, एक काड नो अपन एक ले वचे, खुद गे देना आला, एर्थ देना आला, ग्राउंड देना आला, so ग्राउंड जड़ा या वन्नो, force of friction अप्लाई कारे या, जड़े वजे नो, ओ अगे रुत के ले आ जान्त, so option number C is the right answer, ground on the horse, next, the bubble of a mass 0.01 kg is thrown vertically upward, जदो असी कोई छोटी जड़िया, बटी नहीं होएगी, when, where, it is at rest, जड़े जाके बचे तुसी ओनो, rest ते count कर साकते है, so highest point ते जड़िया, force पता करनिया, इस point ते, तो इतना force बचे नहीं नीचे नहीं आएगा, बाद बीच, कोई भी जी, so force के देको लाएगी, mass into acceleration, acceleration के नहीं जड़िया, जड़िया, जड़िया 0.8 पुट कर दो, चाहे तुसी 10 पुट कर दो, round off करके, ठीक है, ता decimal हट आई, ता 0 आगे, इनना एक अट आगे, ता 1 डिवाइड़ बाए 10, इनना मतलब 0.1 newton is the right answer, so C option आजेगी 0.1, next question देखो, so ददा ही same question हा, try करके देख लाना, question number 13, 14, इस simple questions हा बचे, so एक खोड ट्र and section देविच देदेना, ता जड़ी तो नो solution मिल जेगा, question number 15, देखो, a cold soft drink is kept on a balance, अगर उनो balance से रखे, then the cap is open, जिद्धा ही असी cap नो open करांगे, the reading of the balance, ता किद्धा दा जड़ी होएगा, जद्धा असी coke नो open कीता, so definitely बचे सा नो पता कि force के देख लोंदा, force equal pressure over area, या फ जड़ी होईगा, जड़ी होएगा, बाद वीच देखे, जड़ी होजेगा, ता नो पता बचे आपा कैप जड़ी होजेगा, जिद्धा भी soft drink दा दा, जिनना भी cold drink होंदा, अगर आपनू shake कर के 2 मिट रखे भी खोल देख, ता पहला हो उबल के बार नो आ जंड़ी होजे बैलन्स होदा इंक्रीज होजेगा बाद वीचे नॉर्मल होजेगा तो देन डिक्रीज इस रीजन भी दस्या होया और नहीं रीजन भी जड़ा तुसी पड़ सक दिया नेक्स्ट अ सिंपल पैंडूलम इस माउंटेड इन रॉकेट अगर सिंपल पैंडूलम जड़ी साठीका अर्धी अंदर भी पैंडूलम होंदा जड़ा कडीदे वीच लग्या होंदा उन्हों एक रॉकेट दे उपर रख देते जावे इस टाइम पिरियड इस टाइम फोसिलेशन डिक्रीज तरह उदर टाइम फोसिलेशन मतलग कि जड़ा बचे पैंडूलम को उंब्रेया होंदा या आवाला पैंडूलम इदर एदर जा रहे है इदर जड़ा टाइम आसी कटा दिता डिक्रीज कर दिता वें दर रॉकेट एल ओवर जी ठीका जी आ टम आएगी जदो ग्रेवेटी असी इंक्रीज करांगे एक्सरेशन इंक्रीज करांगे ता थोड़ टाइम पिरेड जड़ाया डिक्रीज कर जेगा जेदी वजानाड कैलो रोकेट दे उपर उनिफर्मली एक्सरेशन मोशन आजेगा सो सी ओप्शन आजेगा मोविंग विद यूनिफर्म एक्सरेशन फिल हाल क्योंकि तुसी यह फॉर्मूला नहीं किता होया ता में भी थान होए ही थोड़ा समझेंज डिफिकल्टी आएगी तुसी यह नू स्किप्ट कर सागा दिया क्योंकि यह 10th यूनिट देना अगर सारि यां फोर्सि इजनो बैलेंस कर देता जावे बैलन्स कदो हुएगा जदो असी एक्स्टर्नल फोर्स नो जीरो करतांगे थीक है कोई ओते एक्सरेशन नी लगरी होएगी थीक है जदो उते कोई एक्सरेशन नहीं लगरी होएगी एदा मतलब force के देखे कुलूं force is 0 हुंदा यह जदो ओधी velocity constant हो जवे, same हो जवे so it still moves with the same velocity भुषे कोनस्टेंट होगी, काफी बचयानों confusion होगी कि velocity constant किता होगी बचेते यह न समझ लो force के देखको रा mass into acceleration, so अगर acceleration 0 होगी तो साथ force जेड़ा यह वो 0 हो जेगा force 0 हो गया एक कल पता लगगी एक चीज यह पता लगगी कि acceleration 0 हा acceleration मितलब velocity over time था यह भी 0 हो जेगा सानू पता derivative दे अंदर पर यही चीज constant हो जान दिया यह था मतलब V थोड़ा की हो जेगा constant सो सानू दो जीज पता लगगी हा यह था velocity constant हो जेगी यह थोड़ा force 0 हो जेगा सो options चेक कर लो it still moves with the same velocity same मतलब constant velocity सो ए हो सकदा it is just float at the same point in space सो space दित्थे गल नहीं हो रही ठीक है C option भी नहीं सही ता D भी नहीं सही सो option number A is the right answer बच्चे question number 18 दिखो a rocket engine left a rocket from the earth surface because of hot gases hot gases की कर दियां तर्ती नू नीचे वाल मतलब की push कर दियां उपरो अग निकल दिया जो अग या तर्ती नू push कर दिया जेदी वजाना high velocity देना वो upward direction दे विच चला जान्दा है so push it against the earth तर्ती द्वारा अनू तक कमारे जान्दा with high, very high velocity so A option is the right answer two forces in the ratio one ratio two नू बच्ची थानू forces दी जो ratio ओ गिवन है इदा मतलब थानू F1 गिवन है की 1x है ठीक है और F2 गिवन है 2x है simultaneously on a particle the resultant of these forces in a three times the first force three times the first force मतलब थानू resultant force F गिवन है 3 the angle between them जड़ा असी angle ओ पता करना है so angle किदधा पता करांगे so बच्ची इस तरीके नेनू solve कर सकते अदवाइस था अनू formula पता हुएगा r is equals to under root a square plus b square plus 2ab cos theta ठीक है अथे resultant था अनू किनना गिवन है 3x, a दी value x, b दी value 2x so इनू बच्चे step by step जड़ा असी solve करांगे उनके किता take under root on both side जो तो एदा under root करांगे एदा square करांगे तो 3, 3 is a 9 x square under root देना square कट्टे आगया एथे आगया x square 2, 2 is a 4 x square so 2, 2 is a 4 x into x x square हुना तो उना terms नू add किता था 5 x square आ term ऐसा चागी next आ उद्धर term चलीगी ता minus चलीगी 9.5 निकाल देते था 4 ठीक है जी हुन 4 x square देनार 4 x square जड़ाया cancel out हो गया ता cos theta दी value सा देको कि नहीं आगी 1 so cos theta दी value 1 को दो हुन दिया जदो theta दा value 0 degree होवे so answer आ गया बचे थवड़ा 0 degree so एथे थोड़ी जी calculation दे विचबचे ना ने x missing किता होया जदी किसी x miss जड़ाया नहीं कर सागदी ठीक है so थोड़ी जी जदा calculation मैं था नूदसी है वचे था नूदसी है वचे था नूदसी है वचे था नू f x कुछ ना कुछ consider करना ही पहेगा नार so उस तरीके रा calculation करनी है next आ n small balls each of mass m electrically each second on the surface with velocity v the force experienced by the surface तो surface द्वारा force किनना experience किता गया सब तो पहला था बचे सानू total जड़ा change in momentum बता होना जाएदा असी की करांगे final momentum minus initial momentum initial नू भी असी की लिखांगे minus mv so किया जेगा mv plus mv so किनना आगया 2mv ठीका जी आ थोड़ा momentum आया सब बचे सानू total change in momentum बता लागया कि 2mv या so इन elastic collision द्यासे अंदर दिखे रहेता delta p के देखो लागया 2mv अगर असी n balls दी कल करिये था इन्नू ही n देना जड़ा तुसी multiply कर दो then force के देखो लागया according to the newton second law की कहनदा है delta p over delta t delta p दी value सी होनी निकाल लिया delta t time किनना 1 so answer आगया 2mnu so सब आणसे किनना आजेगा last 2mnu done so बचे इस book ने इस तरीके ना solve किता होया तुसी इद्धा भी देख सकते है next आजो body of mass m collision against a ball with a velocity v then rebounds with the same speed same speed देना rebound हो गया मतब velocity जड़िया that is also same जो after momentum सी या बाद वीच momentum सी बोथ हार mv इक होएगा plus mv इक होएगा minus mv next change in momentum किनना आया so change in momentum बचे पहला किनना सी mv ठीका final चो mv initially भी same होएगा which is in the opposite direction so minus आजेगा minus minus की होजेगा plus so 2mv ठीका जी 2mv थोड़ा final answer आजेगा next consider a following statement नीचे वाली एक statement जड़ी हा can they consider करो when jumping from some height कुछ height तो असी jump कीता you should bend your knees as come to rest instead of keeping your legs stiff can they की तुसी अपनी या legs नू थोड़ा जया bend कार लिया कि लगता नू बिल्कुल straight रख खंदी बचाए which of the following reaction can be useful in expression so एस चीजनो कौन जड़ी statement अ वदिया तरीके न एक्स्प्लेइन कर सकदा so ए बच्चे हमेशा ही impulse जे नाल जड़ा या ओहो एक्स्प्लेइन किता जान्दा impulsive force वगारा तुसी पढ़दे हुएंगे I is equals to force के देखुल हुंदी sorry impulse के देखुल हुंदा mass multiplied by delta T so एस चीज जे नाल जड़ा या सी नू explain कर सकदिया so option देख्लो बच्चे देख्लो बच्चे देख्लो momentum आ रहा थो ड़ा delta Ft so direct answer आजेगा so अवी निया थे आवी निया ठीका जी so जड़ा B option is the right answer बच्चे next question देख्लो sand is being dropped on a conveying belt at the rate of m kg per second the force necessary to keep the belt moving with constant velocity of v meter per second will be so v meter per second will be so सटा किन्ना होएगा त्या ना दिख्चो बच्चे sand दे उपर कोई चीज जड़ी आसी drop किती with mass m दे नाड so एदा मतलब होते कोई ना कोई external force लागरी है जड़ी external force हो के दे इकुन हों दिया dp over dt so dp over dt या एदा मतलब d over dt आसी as such लिख देता p दा मतलब किया mass into velocity so असी लिख देता mass into velocity जदो भी पच्चे इस तरीके दा derivative आजवे m v vector quantity होवे और velocity भी ता जदो इस तरा दी दो terms आज़ाण दोन्नो variables होन ता f external नो कितना solve करी दा first term as such मतलब mass as such derivative of second derivative मतलब velocity दा derivative by rule which plus the sign आएगा second term as such मतलब velocity as such derivative of first term derivative मतलब कि dm over dt now what is velocity over time velocity over time के दे एकोला acceleration which is 0 ठीक है जी next की आगया velocity velocity नो जड़ा तसी बच्चे as such लिख देता dm over dt मतलब कि थोड़ा total mass which is capital M so external force के दे एकोला आगी vm दे so vm मतलब कि mvv लिख सा दे हा newton दे unit सा so mv जड़ा या a option is the right answer next 24th question है easy question है खुद ट्राई करके देखना next 25th question है यह मैं खुद ट्राई करवानी है a mass M hangs with the help of a string wrapped round a pulley of a frictionless bear इक frictionless pulley दे उपर बच्चे एक mass M hang कर रहा the pulley has a mass M ते radius आरा assuming pulley to be perfectly uniform circular disc जड़ी pulley है बच्चे बिलकुल circular disc दे विच्चा गोला तक एंदे acceleration of the mass if the string do not slip on a pulley is अगर pulley दे उपर हो slip नहीं कार रही ता जड़ी acceleration है तुसी ओ पता करनी है so acceleration find out करांगे so बचे पुली वाले ते की हो रहा है जड़ी tension आ थो अपवर डारेक्शन च लागरिया और नीचे जड़ा gravity द्वारा जो force लागरिया that is mass into gravity mass into acceleration so mg minus t is equals to force force के दे उपकोला mass into acceleration so mg minus t is equals to ma क्योंकि बच्चे पुली जड़ी है नीचे वालनू जड़ा पारा हो नीचे वालनू जा रहे यह दे विच्चो उपवर वाली term minus करांगे अगर उपवर वालनू जड़ा या थो बड़ी खिची जा रहे है तो t minus mg आए आना सी ठीका पर हूँ t minus mg नीचे वालनू move कर रहे है so नीचे वाले जड़ी जड़ी नीचे वालनू जड़ी term minus करांगे so mg minus t is equals to force force के दे एककोला mass into acceleration क्योंकि हूँ कोई body या जड़ी rotate कर दी है पुली दे उपर so यह थे कोई ना कोई torque लग रहे होएगा so tau के दे एककोला आएगा t r दे tau के दे एकोला हूँ दा i alpha so असी लिग दे ता i alpha t r यह थो t दी value बच्चे निकाल लो that is half mr square alpha so first second third equations नो बच्चे equate किता था अंसर आजेगा 8 is equals to 2g divided by 3 so बच्चे proper जड़ा with explanation जड़ा accurate दी बूक ने कुछ step skip किते हुए so इथे इस वीडियो दी बच्चे देख लाएगा थोड ज़ा method calculation विच फरेक है solve करान दा method change otherwise formulas ओही same use किते हुए तो इस तरीके ना solve कर वी calculation जड़ी है solve कर सकते हैं so इस तरीके ना easily answer आजांदा 2g over 3 so एदा screenshot लाएगा और इस तरीके ना जड़ा अपनी calculation solve करके देख लाएगा so next question है question number 26 बच्चे एभी question same जड़ा 19th question किता जड़ा थीटा angle find out करना थी so एदे विच्चे सानू forces given the square of resultant of two equal forces होन साथे थे forces रेडियाँ equal हा एदा मतला F1 equals to F2 हा दोना नू F ले लेना जिदासी होते रेशो लेती सी 1x थे 3x एथे तुसी x वी ले साकते हैं थे F वी ले सादे angle theta है बच्चे angle theta find out करना है so solve करके देख लेना नहीं होई का ता पुछ लेना यहां comment section दे विचे दे देना ठीक है next question देख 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 इस तरह दे अक्टोबर नवंबर इदा दे पेपर दे विचे इदा दे questions काफी जादा आ रहे हैं फो एक बार यहीं दी calculation ज़रूर देख देख दा इदा करके बचे थे 1 ओव 3 ताइम जेड आया थवाट आंसर आ रहे है तो tan 5 अंसर का ऑगा 3 tan theta next question देख देख दिया है a man slides round on an telegraphic pole with an acceleration equal to the 1 4th of the acceleration 1 4th acceleration मतलब है ठी franchise लिजे इन fans Solar is equal to mg-m में M common bar निकाल लिया, acceleration दी जगात यसी की लिखिया, acceleration due to gravity था 1 4th मतलग की G over 4, so इती जगाते G over 4, so GG निकाल लिया common bar, so M G अंदर की रह गया 1 minus 1 over 4, so LCM लिखता 4 minus 1 over 4, ताग या 3 over 4, so 3 over 4 इस तरीक के ना लिख दिता, साथा अंसर फाइनली आ गया, 3 over 4 M G, M G मतलग weight, so W, so अंसर आजेगा थो अंदर 3 W divided by 4, so बचे सेम इदे नाल था, question 29 था, इदा kinetic expression दे नाले नू, stopping distance देडा है, find out करना, so बचे stopping distance वाले questions देडे important हा, क्योंकि इदा थे question दो आडे MC की उस दे विच आ रहे हा, vehicle of mass M is moving on a rough horizontal road with momentum P, if the coefficient of friction, coefficient of friction जड़ा है, mu हाँ, between the tires and the road, then the stopping distance जड़िया, तुसी पता करनी हा, so सबता पहला था बचे initial velocity U हा, which is P over M, क्योंकि जड़ा momentum हा, ओ था नू, गिवना, P के दे एक कुल होंदा बचे mass into velocity, so बचे P के दे एक कुल होंदा, mass into velocity, हुन initial velocity जड़ा था, U के दे एक कुल आ गया, P over M, so इते लिख्या होया, P over M, so final velocity जड़ा हो जोगी, क्योंकि stopping potential मतले जड़ा object जाके stop कर गया, V किनना हो गया, जड़ा 0, force of friction के दे एक कुल होंदा है, जड़ा mu mg, so असी लिख दे था, mu mg, ता force of friction बचे थोड़ा किनना आ गया, mu mg divided by M, M ना M कंटे आ गया, था, minus mu g आ गया, mu था की मतलब, negative acceleration हो, so negative acceleration उसी की बोल देनने हो, retardation, so next बचे का नाइटिक expression, V square minus U square is equals to 2A, S दी विच value put कर देती, ता थोड़ा, S दी value आ, O आजेगी, so इननी का calculation प्लीज बचे तुसी खुद try करके देख लाए ना, next देखो, a car starts from rest, to cover a distance S, अगर एक कार ने, एक distance cover कीता है S, the coefficient of friction between the road and the tyre is mu, ता होना दी विच का आर लाजेडा है, coefficient of friction mu आ, करने minimum time which the car can cover the distance is proportional to, ता minimum time कीना होनदा, सो बचे इननू solve किस तरीके ना करना, साननू पता, force of friction F के देखो ला है, mu r, पहला सी simple formula लिख लिख लिया, force के देखो ला, mass into acceleration, that is mu r, एथो acceleration जड़िया, ओ, बचे जड़ी थोटी R हा, r नू असी force दी form देविचे लिखांगे, mass into acceleration मतला, mg दी form देविचे, so m ना m cancel, so एदी answer किनना आ गया, mu g, ठीक है, mu g आ गया, so equation के दी हुन दिया बचे, s is equals to ut plus half a t square, initial velocity किनी या 0 था, 0 पुट कर दो, एथों तुसी t निकाल लो, so t दी आंसे किनना आ गया, 2 उद्दर चला गया था, 2s divided by a, under root square हो, दूसरी तरफ जाएगा था, under root, acceleration असी किनी निकाल ली या, mu g, so किनना आ गया, 2s divided by mu g, so t जड़ा inversely proportional आ रहिया है, mu दे, ठीक है, so time is inversely proportional to, 1 divided by under root mu, so c option is the right answer, next 3 different objects of mass, M1, M2, M3, are located to fall from rest, rest तो जड़े ओ fall किते, and from the same point ओ तो, along 3 different frictionless path, लग रग frictionless path, the speed of the 3 object on reach the ground, will be R in the ratio, so the ratio किदन दी होएगी, so the answer is, as the speed of the object, falling free under gravity, depending upon its height, from which it is allowed to fall, and not upon its mass, जितो तो टी चीज़ सुटी गही होती ते चीज़ और ना कि मास ते चीज़ ड़े दिपंड करदा, since the path रख और frictionless, तो मतला पाथ ज़े तो ड़े तो टी चीज़ होएगी, and all the objects are, falling through the same vertical height, same vertical height तो जड़ी चीज गिर जेगी therefore their speed on the reaching the ground must be same or ratio are their speed 1 ratio 1 ratio 1 so option number B is the right answer can they when forces F1, F2, F3 are acting on a particle of mass N such that F2 and F3 are mutually perpendicular mutually perpendicular मतला इक दूसरे ते प्रपेंदिकुलर है एक force एदर लगरिया और दूसरे एदर लगरिया which 90 degree angle बान रहा तो उन्हों सी mutual perpendicular force के दने या then the particle remains stationary stationary मतलब एक कोई जगा थे खड़ा होया rest दे उपरा if the force F1 is now removed अगर असी F1 force हटा दिये तो जड़ी होदी acceleration हो कितना दी होएगी the particles remains stationary under the action of three forces एदा मतलब F1 plus F2 plus F3 के देकोल आजेगा zero देकोल क्योंकि resultant force जड़ी हो zero क्योंकि stationary या stationary मतलब बारो कोई force लग नहीं रही एदा मतलब उदा resultant भी की होएगा zero since in the second case दूसरे case दे विच की होगया F1 जड़ा remove कर देता गया अगर remove कर देता गया तो उदा magnitude भी नहीं लगेगा एदा मतलब the forces acting are F2 and F3 the resultant of which has been magnitude as F1 तो acceleration of the particle किना होजेगा बचे हुन दा नू बताओ कि force otherwise के देकोल होंदिया force होंदिया mass into acceleration so acceleration के देकोल आजेगी force over mass so force मतलब first particle दी काल कार रही है F1 divided by M so 30 option number जड़िया A is the right answer so question number 33 अबचे एवाला question दे solution धानू angular velocity वाला given है so तुसी खोड try करके देखना नहीं होएगा ताबचे definitely मैं थानू explain करूंगी otherwise most important और easy question है so solution बहुत जादा easy है so एक वाली try करके ज़रूर देखना ठीक है next question बचे 34th question है the mass M and M on a frictionless pulley moves 0.6 meter in a 4 second what is the ratio of small M divided by capital M so बचे solve किता करना सब तो पहला तुसी distance देख लिया S is equals to UT plus half 80 square ता initial velocity के निया थो D0 होता है थे आगया 0 आघ टर्म ऐसा च लिख दे थे थे थो acceleration निकाल लिया SV पता और TV पता तो A term आगे then बचे जदो असी पुली वाली किसे दी वी गल कर दिया friction दी गल कर दिया ता थोटा acceleration ता formula आया सी M minus M divided by M plus M so इत्थो इनू solve किता ता जड़े थोटी A दी value भी बता हून बचे थोटा नू G दी value भी पता सारी values पुट करके small M over M the value जड़े थोटी N नी आजेगी so A V calculation बचे एक बचे एक बचे जुरू ट्राइ करके देखना नहीं होएगा ता 10 जिना so next question 35th question बचे A V जड़ाया अप उन्हें पिछे question करके हटे हा question number 25 25 और 35 काफी हाथ तक एक दूसरे ना match कर दाया otherwise बचे तुसी पुली वाला article कीता हुया पुली वाले article दी विचे जड़ा mass जड़ी tension हा ओदे equal जड़ा थोटा answer आजेगा acceleration mg divided by m plus small mc ठीक है थी gravity भी ना आला है ता multiply gravity आजेगा acceleration so सिद्धा सिद्धा वैसे ता answer आ रहे है mm divided by m plus m बट फिर वी इस बुक ने बचे proper जड़ी explanation दित्ती हुई या था तुसी देख साकते हा so एक बड़ी ज़रूर ट्राइ करके देखना last question बचे second hand of a clock is 10 km, the length of the second clock l given a velocity of the tip of the hand velocity मतलब तुसी जड़ी आप भी पता करना any length बचे था नू गिवाना second hand second hand मतलब की जड़ी कड़ी दी दूसरी सुई हुन दिया so बचे पहलना था clock बनाओ clock मतलब इतना so उने किन्ना distance कवर किता 2 pi r so distance किन्ना हो गया 2 pi दी वैली 3.14 radius किन्ना 10 so इत्थो आगया था 62.8 cm so time किन्ना लग गया 60 seconds हुन बच्चे उनने क्या कि velocity निकालो so velocity कितना निकालांगे velocity दा formula किया velocity is equals to distance over time so distance किन्ना लग गया 62.8 divided by time किन्ना लग गया 60 seconds so इन्नों solve करके देखलो बच्चे 1.0466 seconds इता मतलब 1 second असी लिक सकतिया 1 cm per second so जड़ाया C option is the right answer so बच्चे आज दी वीडियो थोड़ी जी लेट होगी अधरवाई 7 बच्चे तक टड़ी थोड़ी वीडियो ओपलोड हो जन दिया प्लस वन दी थोड़ी जी तबियत खराब होन करके थोड़ी जी आज वीडियो लेट होगी but I hope तुसी corporate करूंगे so वीडियो नूँ प्लीज बच्चे मैक्सिमम शियर कर दो लाइक कर दो अगर चैनल नूँ सस्क्राइब नहीं किता थो सस्क्राइब करना ना पूलना so अपने सारे friend circle तक बच्चे चैनल नू request कर दो कि चैनल नूँ सस्क्राइब ज़रूर कर दिन thank you so much